एक टेलीविजन इंडस्ट्री का ऐसा शो जब वो स्टार्ट हुआ तब यही एक्सपेक्टेड था कि ये शो होगा ब्लॉकबस्टर। अगर कोई शो है जो सुपरस्टार शो अनुपमा को टक्कर दे सकता है नंबर्स में, जो अनुपमा के टी आर पी को बीट कर पाएगा, वो दम इसी शो में है। स्टार्टिंग के कुछ वीक की टी आर पी देखकर लगा भी था कि ये उम्मीद पूरी होती नजर आएगी। मैं बात कर रही हूँ खतरों के खिलाड़ी सीजन बारह की, लेकिन अब खतरों के खिलाड़ी की टी आर पी इस हद तक गिर चुकी है कि फैंस इस शो से नाराज नजर आ रहे हैं। क्या है टी आर पी खतरों के खिलाड़ी सीजन बारह की एंड क्या है फैंस का reaction, बताऊंगी आपको इस वीडियो में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लो। तो खतरों के खिलाड़ी सीजन बारह जब स्टार्ट हुआ था तब इसकी हाइप इतनी ज्यादा थी, कंटेस्टेंट का स्लॉट इतना इंटरेस्टिंग रखा गया था। इस शो से कलर्स चैनल को भी बहुत ज्यादा उम्मीदें थी। पहले हफ्ते की टी आर पी देखकर लगा भी था ये कि एक हफ्ते में जब ये टी आर पी लिस्ट की नंबर सेकंड पोजीशन पर दिखा था कि मे बी नेक्स्ट वीक इसकी टी आर पी और ज्यादा गेन करेगी एंड ये अनुपमा जैसे बड़े सीरियल को कॉन्कर कर पाएगा टी आर पी के नंबर में। पहले हफ्ते खतरों के खिलाड़ी की T R P two point five आई थी। धीरे धीरे जैसे शो आगे बढ़ता जा रहा है टी आर पी का काउंट और गिरता जा रहा है एंड इस वीक जो खतरों के खिलाड़ी की टी आर पी आई है वो टू भी नहीं वन पॉइंट एट आई। तो एक ट्वीट था जिसके अंदर पूछा गया था कि आपको क्या रीजंस लगते हैं कि खतरों के खिलाड़ी की टी आर पी इतनी लो है, फैंस को क्या रीजन लगते हैं। तो उसी के नीचे कुछ कमेंट्स आए हैं, उन्हीं में से कुछ कमेंट्स को लेते हैं। जैसे कि पहला comment था कि कभी कभी किसी का रोना शो के लिए लक नहीं लेके आता, प्रतीक फैम हर बार ही रोता है जब वो अपने pratiksehajpal को इनोसेंट एंड हेल्पलेस देखता है। हर एपिसोड में प्रतीक की जब बुली की जाती है तो उससे ऑडियंस हर्ट होती है एंड यही कम टी आर पी का रीजन है। एक comment ये था कि मेरे हिसाब से इस बार की कास्टिंग अच्छी नहीं थी, जो कि मेन स्पेशल रीजन है लो टी आर पी का। मेल कंटेस्टेंट की कास्टिंग अच्छी नहीं की गई, जैसे कि मोहित, तुषार, निशांत जैसे कंटेस्टेंट्स को लिया गया जिनकी फैन फॉलोइंग बिल्कुल ही जीरो है। एक comment था कि वन पॉइंट एट टी आर पी इसलिए है क्योंकि वाइल्ड कार्ड की एंट्री की वजह से एंड उन्होंने pratiksehajpal को सबसे कमजोर भी बताया एंड साथ में ये भी बोला कि पीपल डिसअपॉइंट हैं इस चीज से और बहुत से डिजर्विंग कंटेस्टेंट जैसे श्रुति शाह को डिमोरलाइज करके शो से एलिमिनेट कर दिया गया। एक comment ऐसा था कि राजीव का लेटर, कनिका के अपेक्षा के साथ चिटचैट, रुबीना को हर हफ्ते एनिमल को किस करना, ये सब चीजों से बोर हो चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट comment कुछ ऐसा था कि ये सीजन सबसे ज्यादा स्क्रिप्टेड नजर आ रहा है, फेक फाइट्स को दिखाया जा रहा है, जैसे बिग बॉस की वाइब्स होती है वैसी इस शो से भी वाइब आ रही है। आपके क्या रीजन से, आपको क्या लगता है कि इस शो की इतनी हाइप होने के बाद इसकी टी आर पी क्यों नहीं आई, comment करके जरूर बताना। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलूंगी ऐसी किसी नई अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.